वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कहा है कि केंद्र सरकार ने इनकम टैक्स की दरों को निर्धारित करते समय मध्य वर्ग यानी मिडिल क्लास के हितों को बेहद ख्याल रखा गया। वित्त मंत्री ने कहा, सरकार के नए टैक्स रिजीम के ज़रिए टैक्स पेयर्स को कई विकल्प दिए हैं। वित्त मंत्री ने कहा, पहले नए इनकम टैक्स रिजीम में कोई छूट नहीं था, लेकिन लोगों की मांग को सुनने के बाद उसमें स्टैंडर्ड डिडक्शन को जोड़ा गया। न्यूज़ 18 के कार्यक्रम में वित्त मंत्री ने कहा 2019 के बाद से यह कोशिश रही है कि डायरेक्ट टैक्सेशन के सरल बनाया जाए। प्रोसेस को सरल बनाने की कोशिश होती रही है, जिसके चलते सरकार नए इनकम टैक्स रिजीम को लेकर आई, जिनमें इनकम टैक्स रेट्स को कम रखा गया। वित्त मंत्री ने कहा, हमने टैक्स पेयर्स को विकल्प दिया है कि अगर वे डिडक्शन चाहते हैं तो पुराने टैक्स रिजीम के साथ बने रह सकते हैं। वित्त मंत्री ने कहा, पहले नए टैक्स रिजीम में कोई डिडक्शन नहीं था, लेकिन लोगों को मांग को सुनने के बाद स्टैंडर्ड डिडक्शन को सरकार ने उसमें शामिल किया। वित्त मंत्री ने बताया कि वित्त वर्ष 2024-25 के लिए बजट पेश करते हुए सरकार ने चर्चा के बाद मध्य वर्ग के लिए नए टैक्स रिजीम में टैक्स रेट्स को घटाने का फैसला लिया और स्टैंडर्ड डिडक्शन बढ़ाने का फैसला लिया। वित्त मंत्री ने यह भी कहा कि मध्य वर्ग को ध्यान में रखते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी टैक्स रेट्स घटाने को सलाह दी। उन्होंने कहा, हमने हमेशा से मध्य वर्ग के हितों को ध्यान में रखा है। मौजूदा वित्त वर्ष के लिए बजट पेश करते हुए नए इनकम टैक्स रिजीम में इनकम टैक्स स्लैब में टैक्स पेयर्स को राहत दी गई और स्टैंडर्ड डिडक्शन को पचास हज़ार से बढ़ाकर पचहत्तर हज़ार रुपये कर दिया गया। वित्त मंत्री ने बताया कि असेसमेंट ईयर 2024-25 के लिए जितने टैक्स पेयर्स ने आईटीआर फ़ाइल किया है, उसमें अठहत्तर फ़ीसदी टैक्स पेयर्स ने नए इनकम टैक्स रिजीम का विकल्प अपनाया है।